Hello friends, welcome to good morning Bharat. मैं हूं मनोज टंडन। आप सभी दोस्तों का इस चैनल पर तहे दिल से स्वागत है और आप सभी के माता पिता को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। फ्रेंड्स, छत्तीसगढ़ भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वालों के लिए पहली बार हम लोग छत्तीसगढ़ से संबंधित वीडियो लेकर के आए हैं। ठीक है, चूँकि ये हमारा पहला वीडियो है तो हम लोग छत्तीसगढ़ का जो सामान्य परिचय है उसको हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। हालांकि पिछले चार पाँच साल से यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, तो हो सकता है कि आगे यहाँ से क्वेश्चन पूछ दे। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ का सामान्य परिचय। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना कब हुई थी। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना कब हुई है? एक नवंबर सन 2000 को क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना हुई है। ठीक है, नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ जब राज्य बना है तब वो देश का कौन से नंबर का राज्य बना था? तो छत्तीसगढ़ राज्य बना उस समय छत्तीसगढ़ क्या है, देश के 26वें राज्य के रूप में निर्मित हुआ था। छत्तीसगढ़ को 26वां राज्य बनाया गया था। ठीक है, आगे भी आपको याद रखना है, 27वां राज्य आपका उत्तराखंड बना था, 28वां राज्य आपका झारखंड बना था और 29वां राज्य कौन बना था, तेलंगाना बना था। ठीक है, सबसे अंत में कौन राज्य बना है, तो तेलंगाना बना है। कब बना है, तो जून 2014 को बना है। ठीक है, चलिए फिलहाल हम लोग छत्तीसगढ़ के बारे में बात कर रहे हैं तो आगे देख लेते हैं। चलिए आगे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के तहत की गई है। ठीक है, तो नौवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ संतानवे से 2002 के दौरान छत्तीसगढ़ राज्य की निर्माण की गई है। ठीक है, आगे आपको याद रखना है कि छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी क्या है, तो छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी है नवा रायपुर अटल नगर। ठीक है, पूछ दे अगर छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी क्या है तो नवा रायपुर अटल नगर है। ठीक है, वैसे तो छत्तीसगढ़ में ये क्वेश्चन आपको नहीं पूछेगा। ठीक है, आगे देखते हैं छत्तीसगढ़ राज्य हेतु अधिनियम। ठीक है, किस अधिनियम के अंतर्गत छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना हुई है, ठीक है, निर्माण हुआ है, तो छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम सन 2000 के तहत हुई है। ठीक है, कौन सा अधिनियम? मध्य प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम सन 2000 के तहत छत्तीसगढ़ राज्य को नया राज्य का दर्जा दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ का मातृ राज्य क्या है। मातृ राज्य किसको कहते हैं फ्रेंड्स? जहां से कोई राज्य अलग होकर के बना रहता है उस मूल राज्य को क्या है, मातृ राज्य कहते हैं। चूंकि छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हुआ है तो मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ का मातृ राज्य है। इस राज्य में कितने राज्यसभा सीट है फ्रेंड्स? तो पांच राज्यसभा सीट है और लोकसभा सीट कितने हैं, तो 11 लोकसभा सीट है। ठीक है, इस प्रकार से कुल क्या है, सांसदों की संख्या कितना हो जाता है, 16 हो जाता है। ठीक है, पांच राज्यसभा सीट है और 11 लोकसभा सीट है। ठीक है, 11 लोकसभा सीट है, उसमें से चार एसटी के लिए रिजर्व है, एक एससी के लिए रिजर्व है और जो छः है वो क्या है आपका अनरिजर्व है। ठीक है, तो इस प्रकार से छत्तीसगढ़ में कुल सांसदों की संख्या कितनी है? तो 16 है। ठीक है, नेक्स्ट है विधानसभा सीट कितने हैं? तो विधानसभा सीट 90 विधानसभा सीट है फ्रेंड्स, याद रखना है आपको। छत्तीसगढ़ राज्य में कितने विधानसभा सीट हैं? तो 90 विधानसभा सीट हैं। ठीक है, जिसमें 29 आपके एसटी के लिए रिजर्व है, 10 आपके एससी के लिए रिजर्व है और जो बचा है वो क्या है आपका अनरिजर्व है। ठीक है, चलिए उच्च न्यायालय कहाँ है, हाई कोर्ट कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ राज्य का उच्च न्यायालय हाई कोर्ट बिलासपुर में है और ये देश का 19वें क्रम का क्या है आपका हाई कोर्ट है, उच्च न्यायालय है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे बड़ा संभाग के बारे में बात कर लेते हैं। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा संभाग कौन है? बस्तर है। ठीक है, कौन है? बस्तर क्या है? छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा संभाग है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ठीक है, और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग कौन है? तो दुर्ग है। ठीक है, याद रखना है, दुर्ग सबसे छोटा संभाग है और क्या है, बस्तर आपका सबसे बड़ा संभाग है। ठीक है, सबसे बड़ा जिला कौन है? तो सबसे बड़ा जिला राजनांदगांव है। ठीक है, सबसे बड़ा जिला कौन है? तो राजनांदगांव क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे बड़ा जिला है। ठीक है, अगर सबसे बड़ा तहसील पूछ ले तो सबसे बड़ा तहसील कौन है?
पोड़ी उपरोड़ा क्या है? सबसे बड़ा तहसील है।
चलिए, अगर सबसे बड़ा विकास खंड पूछे तो सबसे बड़ा विकास खंड कौन है? बिल्हा है, बिलासपुर। ठीक है, बिल्हा बिलासपुर क्या है? सबसे बड़ा विकास खंड है क्षेत्रफल के आधार पर। ठीक है, भारत संघ में छत्तीसगढ़ को क्या कहा जाता है? तो भारत संघ में छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है। ठीक है, भारत संघ में छत्तीसगढ़ को क्या कहा जाता है, किस नाम से जाना जाता है? तो धान के कटोरा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ का कुल क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है? तो आपको याद रखना है एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर क्या है छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल फैला हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्रफल है वो देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो देश के कुल क्षेत्रफल का चार दशमलव एक एक प्रतिशत क्षेत्रफल है छत्तीसगढ़ राज्य का। ठीक है, चलिए अगर मध्य प्रदेश की दृष्टि से देखें तो छत्तीसगढ़ का जो क्षेत्रफल है मध्य प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का तीस दशमलव चार सात प्रतिशत है। ठीक है, तीस दशमलव कितना है? चार सात प्रतिशत है मध्य प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का। ठीक है, क्षेत्रफल के आधार में जो छत्तीसगढ़ राज्य है वो भारत में क्या है, नौवां स्थान रखता है। ठीक है, देखिए पहले दसवां हुआ करता था फ्रेंड्स, जब जम्मू कश्मीर क्या था, राज्य था। ठीक है, अब केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है, यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, तब से क्या है छत्तीसगढ़ देश का नौवां राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
भारत का विश्व में क्षेत्रफल कितना है? तो विश्व की क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर भारत का क्षेत्रफल देखें तो दो दशमलव चार तीन प्रतिशत है। ठीक है, कितना है? चार तीन प्रतिशत है भारत का क्षेत्रफल पूरे विश्व के क्षेत्रफल का। ठीक है, छत्तीसगढ़ की जनसंख्या देश की जनसंख्या का कितना है? तो दो दशमलव एक एक प्रतिशत है। ठीक है, छत्तीसगढ़ की जो जनसंख्या है पूरे देश की जनसंख्या का दो दशमलव एक एक प्रतिशत है। ठीक है, तो ये था फ्रेंड्स छत्तीसगढ़ का सामान्य परिचय। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा, नॉलेजेबल लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना है और आगे इसी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना है। आगे आपको छत्तीसगढ़ के अपडेट के लिए इसी चैनल पर क्या है आपको जुड़े रहना है, इसी चैनल पर आपको आगे वीडियो मिलने वाला है। चलिए फिर मिलेंगे। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।